नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Indian Rojgar में। इस वीडियो में आपको Indian navy MR NMR के लिए math और science का practice set कराने वाला हूं। खंड ख यानी सेक्शन बी का जो आपका सेक्शन होता है math और science का, वो पूरा सेक्शन इस वीडियो में आपको कराने वाला हूं। साथ ही जो भी हमारे पास क्वेश्चन आएंगे उनका डिटेल्ड solution हम इस वीडियो में करने वाले हैं, यानी एक एक स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार जो है इसका solution होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण जो है आपके लिए practice set रहने वाला है और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपसे Indian navy MR NMR के एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए Indian navy MR SSR double A airforce coast guard के लिए वीडियोज लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों ये जो practice set है ये आपका coast guard, navy MR NMR airforce Y group के लिए भी फायदेमंद है। सबसे पहले दोस्तों हम करते हैं गणित। गणित होता है यानी आपका जो सेक्शन बी होता है उसमें math और science होती है। सबसे पहले math कर लेते हैं। तो जो math होता है दोस्तों वो टेंथ लेवल का math होता है, जनरल math होता है। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आता है, पाँच वर्ष पाँच वर्ष पहले मेरी आयु एक्स वर्ष थी। यहाँ पर कुछ भी हो सकता है दोस्तों, एक्स वर्ष मानिए हमने पाँच वर्ष पहले मान लीजिए कि मेरी आयु एक्स वर्ष थी, लेकिन दोस्तों सात वर्ष बाद जो मेरी आयु क्या होगी, यानी पहले पांच वर्ष पहले तो एक्स वर्ष थी, लेकिन सात वर्ष बाद क्या होगी। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ दोस्तों, पांच वर्ष पहले की आयु दी हुई है एक्स वर्ष, तो हमने यहाँ पर एज it is note कर ली पांच वर्ष पहले की आयु एक्स वर्ष। उसके बाद दोस्तों पांच वर्ष पहले की एक्स वर्ष है तो वर्तमान आयु क्या हो जाएगी, एक्स प्लस पांच वर्ष, क्योंकि एक्स में अगर हम पांच वर्ष जोड़ देंगे तो हमारी वर्तमान की प्रेजेंट की जो है आयु आ जाएगी। इसी प्रकार दोस्तों प्रेजेंट की आयु में अगर हम सात वर्ष जोड़ देंगे तो हमारी सात वर्ष बाद की आयु आ जाएगी, यानी x plus five plus seven यानी एक्स प्लस ट्वेल्व। अगर यहाँ पर मान लीजिए कि हमारे पास दी हुई पाँच वर्ष पहले मेरी आयु जो है बीस वर्ष है, तो यहाँ पर दोस्तों x की जगह बीस रख देंगे और बत्तीस आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको x समझाने के लिए लिया है कि आपकी जो है x के स्थान पर कुछ भी हो सकती है। तो बिल्कुल इजी है दोस्तों, पांच वर्ष पहले आयु दे रखी है एक्स वर्ष, उसके बाद वर्तमान आयु अगर हम पांच वर्ष पहले की आयु में पांच जोड़ देंगे तो वर्तमान आयु आ जाएगी, और वर्तमान आयु में भी सात वर्ष जोड़ देंगे तो हमारे सात वर्ष बाद की आयु आ जाएगी। तो इस प्रकार जो है ये बिल्कुल ईजी क्वेश्चन, और दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ज्यादा हाई लेवल आपसे नहीं पूछा जाएगा। आगे बात करते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है रेशियो एंड प्रोपोर्शन से, अनुपात और समानुपात से। क्वेश्चन है दोस्तों, यदि ए रेशो बी दे रखा है आपके पास तीन तीन रेशो चार, उसके बाद बी रेशो सी दे रखा है आपके पास आठ नौ, तो आपको A ratio B ratio C निकालना है, इनका अनुपात आपको निकालना है। तो सबसे पहले लिख लीजिए आपके पास क्या क्या दे रखा है। ए रेशो बी यानी ए बाई बी आपके पास क्या दे रखा है, तीन बटा चार। उसी प्रकार दोस्तों बी रेशो सी, आप बी बाई क्या सी क्या दे रखा है, आठ बटा नौ, क्योंकि जो रेशो में होते हैं दोस्तों उन्हें हम बाय में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास A B B by C, A by B और बी बाई सी की वैल्यू आ गई है। अब दोस्तों आपके पास दो फॉर्मूले यहाँ पर बच जाते हैं। एक तो आप जो है बी बी को जो है सेम कर लीजिए, यहाँ पर बी बी को सेम कर लीजिए और यहाँ पर भी, एक तो ये हो गया। लेकिन इससे भी इजी को इजी फॉर्मूला दोस्तों हमारे पास देखिए, हमने जो है हमारे पास क्या क्या है, तीन चार यानी तीन चार ए रेशो बी और बी रेशो सी क्या है आठ नौ। इनको जो है हम उल्टा एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी इस प्रकार जो है हम इनकी गुणा करेंगे, यानी तीन की आठ के साथ तीन अठे चौबीस, उसके बाद दोस्तों आठ की चार के साथ आठ चौक बत्तीस, उसी प्रकार दोस्तों चार की नौ के साथ नौ चौक छत्तीस। तो यहाँ पर ये हमारे पास जो है रेशोज आ गई। अब जो कैंसिल होता है उसे कैंसिल कर लीजिए और जो हमारे पास फाइनल जो रेशो आएंगी A ratio B ratio C वो आ जाएगी छह रेशो आठ रेशो नौ। तो बिल्कुल इजी है दोस्तों, आपको सिंपल मल्टीप्लाई करना है, उल्टा एन का फॉर्मूला आप लगा दीजिए इस वाला, तो आपका जो है आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो आंसर हमारे पास आ गया A ratio B ratio C छह आठ और नौ। तो इस प्रकार आप जो है आसानी से कर सकते हैं। बिल्कुल इजी इजी क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे, ज्यादा हाई लेवल आपसे नहीं पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कंपाउंड जो है सिंपल इंटरेस्ट से अगला हमारा जो है क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन है यहाँ पर दो सौ पचास रुपए, दो सौ पचास रुपए दोस्तों साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में तीन सौ रुपए हो जाते हैं। दो सौ पचास रुपए दोस्तों, यानी हमारे पास प्रिंसिपल कितना है, मूलधन कितना है दो सौ पचास रुपए। ब्याज दर से आपको ब्याज दर तो निकालनी ही है, यानी आर तो आपको निकालना है। उसके बाद टाइम कितना है चार वर्ष, यहाँ पर टाइम देखिए कितना है चार वर्ष। उसके बाद दोस्तों चार वर्ष में कितने हो जाते हैं मिश्र धन यानी एस आई। दोस्तों अगर हम मूलधन में से ब्याज वाला घटा देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा दोस्तों, प्रिंसिपल यहाँ पर देखिए एस आई आ जाएगा हमारे पास पचास रुपए। तो यहाँ पर हमें बतानी है दर यानी आर निकालना है। सबसे पहले तो आपको एस आई का फॉर्मूला पता होना चाहिए, S I equal to P R T upon hundred. यहाँ पर जो पी है वो प्रिंसिपल है, आर दर है, टी टाइम है, अपॉन हंड्रेड, एस आई साधारण ब्याज है। तो यहाँ पर अगर हम दर निकालेंगे दोस्तों इसी फॉर्मूले से तो एस आई गुणा सौ अपॉन पीटी, तो ये हमारे पास आर हो जाएगा। और यहाँ पर पी हमारे पास कितना है दोस्तों, यहाँ पर जो मिश्र धन हो जाएगा उसमें से साधा उसमें से हम प्रिंसिपल घटा देंगे तो साधारण ब्याज आ जाएगा। तो पचास रुपए साधारण ब्याज आ गया। उसके बाद दोस्तों into hundred upon P, principal कितना था दो सौ पचास रुपए और टी टाइम कितना है चार वर्ष। तो दोस्तों ये आप जो है निकाल सकते हैं, इसको सिंपल सोल्व कीजिए, कैंसिल कीजिए और पांच परसेंट जो है हमारे पास दर आ जाएगी, यानी रेट आ जाएगा हमारे पास पांच परसेंट का ब्याज मिलेगा, तभी जो है दो सौ पचास रुपए साधारण ब्याज से चार वर्षों में तीन सौ रुपए होंगे। तो पांच वर्ष का जो है यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, दर आ जाएगी। तो बिल्कुल ईजी है दोस्तों, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, S I equal to P R T upon hundred. Time पूछा हो वो भी आप निकाल सकते हैं, आर रेट पूछा हो, प्रिंसिपल पूछा हो, एस आई पूछा हो, ये आप बिल्कुल आसानी से यहाँ पर निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, बिल्कुल ईजी है और बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे डेफिनेटली पूछा जा सकता है। क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, चालीस आदमियों के पास तीस दिन का भोजन है। चालीस व्यक्ति दोस्तों, आदमी है या फिर व्यक्ति है, कुछ भी आप मान लीजिए, चालीस आदमी है, उनके पास तीस दिन का भोजन है। वही भोजन दोस्तों पच्चीस आदमियों के लिए कितने दिन चलेगा, यानी चालीस आदमियों के लिए तो तीस दिन चल रहा है, हमें बताना है कि पच्चीस आदमियों के लिए कितने दिन चलेगा। तो डायरेक्ट फॉर्मूला दोस्तों पच्चीस आदमियों के लिए हमें चलाना है, तो चालीस यहाँ पर कितने दिन का है दोस्तों, तीस दिन का, तीस गुणा चालीस बटे पच्चीस, तो अड़तालीस दिन दोस्तों पच्चीस आदमियों के लिए चलेगा। यानी चालीस आदमियों के लिए जो भोजन तीस दिन के लिए चल रहा था वही भोजन पच्चीस आदमियों के लिए अड़तालीस दिन यानी फोर्टी एट डेज तक चलेगा।
तो ये फॉर्मूला है दोस्तों, डायरेक्टली आप इसे याद रखिए। टाइम इंटू टोटल आदमी कितने थे, 40 बटे 25, कितने के लिए निकालना है 25, तो इसे हम जो है यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे और सोल्व कर देंगे तो 48 दिन हमारे पास आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, तीन या पिचहत्तर का मध्य अनुपाती क्या है? तीन तथा पिचहत्तर, तीन व पिचहत्तर का दोस्तों मध्य अनुपाती आपको बताना है। मध्य अनुपाती क्या होता है दोस्तों? यहाँ पर मध्य मध्य अनुपाती क्या होता है दोस्तों? मध्य अनुपाती होता है, यहाँ पर इसका फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए। यानी तीन और पिचहत्तर का निकालना है तो अंडररूट ए सी, ए यहाँ पर हमारे पास तीन है और सी यहाँ पर पिचहत्तर है, तो पिचहत्तर और तीन की मल्टीप्लाई करेंगे तो 225 और उसका रूट यानी 15 आ जाएगा। 15, 15 का स्क्वायर रूट कितना होता है दोस्तों? 225। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 225 का स्क्वायर रूट 15। 15 है दोस्तों मध्य अनुपाती किसका? तीन और पिचहत्तर का। तो ये फॉर्मूला बस आपको पता होना चाहिए, अंडर रूट ए सी। इसे यहाँ पर वैल्यू पुट कीजिए और सोल्व कीजिए, पंद्रह जो है हमारे पास आंसर आ जाएगा। आगे बात करते हैं दोस्तों जनरल साइंस के कुछ क्वेश्चंस की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो मैथ के क्वेश्चन आपसे Indian navy एमआर की बात कर रहा हूं मैं, 12 से 13 क्वेश्चन ही जो है ज्यादा से ज्यादा पूछे जाएंगे। ज्यादा से ज्यादा 12 से 13 क्वेश्चन, कम से कम 10 क्वेश्चन आपसे डेफिनेटली मैथ के पूछे जाएंगे। उसके साथ ही दोस्तों बाकी के जो क्वेश्चन होंगे 25 में से यानी 12 से 13 क्वेश्चन ही आपके साइंस के पूछे जाएंगे। उसके बाद ये दोनों सेक्शन जो है आपके बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं और मैथ तो खासकर महत्वपूर्ण, क्योंकि मैथ के बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। डायरेक्ट फॉर्मूला लिखिए और निकाल दीजिए, आपका आंसर जो है आ जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है दोस्तों साइंस का। तो साइंस का क्या क्वेश्चन है? कार बैटरी में एसिड प्रयुक्त होता है। जो कार बैटरीज होती है, बाइक बैटरीज होती है, उनमें कौन सा एसिड, कौन सा अम्ल जो है प्रयुक्त होता है दोस्तों? तो आप सभी को पता है जो हमारा जो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है H2SO4, इसका फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों, H2SO4 ये फॉर्मूला होता है। और ये जो अम्ल है वो हमारी कार बैटरीज हो गई, बाइक बैटरीज हो गई, इनमें जो है यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों M H O, M H naught यानी मो, ये किसकी जो है मात्रक है? तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए विद्युत चालकता की, विद्युत चालकता की यानी कंडक्टिविटी की जो है ये इकाई है, मात्रक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है दोस्तों, तैरना न्यूटन की गति का कौन सा नियम है? तो मैंने तीनों नियम आपको बता रखे हैं कि न्यूटन के तीनों नियम क्या होते हैं। तो पहला नियम क्या था दोस्तों कि अगर हम किसी बॉडी, कोई बॉडी रेस्ट पर है तो तब तक रेस्ट पर रहेगी, या फिर कोई भी बॉडी मोशन में है वो तब तक मोशन में रहेगी जब तक कि उस पर जो है एक्सटर्नल बल यानी बाहरी जो है बल न लगाया जाए। तो ये था पहला नियम। दूसरा नियम क्या था दोस्तों, force equal to M into A, यानी जो बल होता है वो क्या होता है, द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो ये दूसरा नियम था। और तीसरा नियम क्या था, every body has a opposite reaction. तो ये आपका जो है तीसरा नियम था। तो एक्शन रिएक्शन वाला तीसरा नियम था। और जो तैरना है वो न्यूटन का तीसरा नियम ही है, क्योंकि दोस्तों आप पानी पानी में हाथ मारोगे या फिर पैर चलाओगे तो जो पानी है वो डिस्प्लेस होगा और वो रिएक्शन जो होगा वो आपको आगे तैरने में मदद करेगा। तो option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्षा की बूंदों का गोल होना निम्नलिखित में से किसका कारण होता है? वर्षा के जो बूंदे बूंदे होते हैं दोस्तों वो स्पेरिकल शेप होती है, वो किसके कारण होता है? तो दोस्तों वो जो किसके कारण होता है वो यहाँ पर पृष्ठ तनाव यानी सरफेस टेंशन के कारण होता है। सरफेस टेंशन के कारण दोस्तों जो पानी की बूंदें होती है वो कम से कम जो एरिया होता है उसे ऑक्यूपाई करने की कोशिश करती है। ये पृष्ठ तनाव के कारण होता है कि जो वर्षा की बूंदें होती है वो यहाँ पर कैसी होती है, स्पेरिकल इन शेप होती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास बिल्कुल इजी आता है दोस्तों, लिफ्ट में चढ़ना व्यक्ति के भार में क्या परिवर्तन होगा? मान लीजिए दोस्तों ये हमारे पास लिफ्ट है, इसमें कोई व्यक्ति जो है हमारे पास है तो उसमें जो व्यक्ति है वो ऊपर की ओर जाएगा, ऊपर की ओर जाएगा तो यहाँ पर ग्रेविटी लगेगी तो उसका मास क्या होगा दोस्तों, उसका जो वेट होगा वो क्या होगा, बाहर बढ़ेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी बढ़ेगा। अगर लिफ्ट नीचे की तरफ जा रही है तो उस व्यक्ति का भार घटेगा और लिफ्ट फ्री फॉल कर रही है नहीं तार टूट जाए तो उसमें उसका भार जीरो हो जाएगा। तो इसमें अगर लिफ्ट नीचे ऊपर की तरफ जा रही है तो दोस्तों उसका भार क्या होगा, बढ़ेगा। ये बात आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत विभव यानी जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है उसका मात्रक क्या होता है? विद्युत विभव का जो मात्रक है दोस्तों वो क्या होता है, वोल्ट होता है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो होता है उसका मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, न्यूटन की गति के द्वितीय नियमानुसार बल है। मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों न्यूटन का पहला नियम, दूसरा और तीसरा नियम। एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं। न्यूटन का पहला नियम क्या था दोस्तों, अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है या फिर मोशन में है तो तब तक रेस्ट या मोशन में रहेगी जब तक कि उस पर बाहरी बल न अप्लाई हो। तो दूसरा नियम क्या था दोस्तों, जो फोर्स होता है वो क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी जो मास होता है आपका द्रव्यमान और एक्सेलरेशन होती है त्वरण। तो ये देखिए क्या है दोस्तों, जो फोर्स होता है द्रव्यमान इंटू त्वरण, द्रव्यमान गुणा त्वरण। तो यहाँ पर देखिए कौन सा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है राइट आंसर हमारा बन रहा है, क्योंकि ऑप्शन नंबर सी फोर्स यानी बल क्या होता है, क्या होता है दोस्तों बल, गति के द्वितीय नियम के अनुसार बल है द्रव्यमान गुणा त्वरण, मास इंटू एक्सेलरेशन एम ए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक समान त्वरण से सरल रेखीय गति करती किसी वस्तु के लिए गति का प्रथम समीकरण क्या होगा? तो गति का प्रथम समीकरण क्या होता है दोस्तों, v equal to U plus A T, v equal to U plus A T. तो ये बात आप याद रखिए, इन तीनों इक्वेशन ऑफ मोशंस को आप याद रखिएगा, ये मैंने डिटेल में करवा रखी है इक्वेशंस ऑफ मोशन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक बंद थर्मस है, बंद थर्मस है दोस्तों। सबसे पहले मैं बता दूं जो थर्मस होता है दोस्तों वो क्या होता है, यहाँ पर इसमें अगर हम किसी गर्म चीज को रख देते हैं तो वो गर्म रहती है और ठंडी चीज को रख देते हैं तो वो ठंडी रहती है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो बाहरी एटमोस्फेयर होता है उससे कंटेक्ट टूट जाता है और यहाँ पर जो होता है ये थर्मल, थर्मल कंडक्टिविटी को जो है रोक देता है। तो यहाँ पर देखिए अगर बंद थर्मस में बर्फ रखी है दोस्तों, ये बंद थर्मस है, इसके अंदर हमें बर्फ रखी है। अगर हम इसे हिलाएंगे तो दोस्तों उसके अंदर हीट थोड़ी थोड़ी जनरेट होगी और वो बर्फ को पिघला देगी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर देखिए कौन सा है, बर्फ को बर्फ पिघल जाएगी। ऑप्शन नंबर बी इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। तो ये बातें भी आप जो है साथ ही साथ ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूं। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आ रहे तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, किस ताप पर ध्वनि का वेग जीरो डिग्री सेल्सियस के ताप के वेग के दोगुना हो जाता है? यानी किस ताप पर होता है? तो ये होता है हमारा दोस्तों दोस्तों दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर, यानी दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का वेग जीरो डिग्री के ताप के वेग के दोगुना हो जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किलोवाट किलोवाट घंटा, यानी किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच जिसे हम लिखते हैं दोस्तों, यूनिट भी जिसे हम कहते हैं, उसका जो ये जो है किसका मात्रक है, यानी किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? तो ये विद्युत ऊर्जा का मात्रक है दोस्तों। किसका मात्रक है? विद्युत ऊर्जा का, इलेक्ट्रिक एनर्जी का। इलेक्ट्रिक एनर्जी का मात्रक है watt. Kilowatt hour, kilowatt hour भी जो है ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा का ही मात्रक है। अगला और लास्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है दोस्तों, प्रतिध्वनि। प्रतिध्वनि जो इको होती है उसके लिए कम से कम दूरी कितनी होनी चाहिए? इको होती है दोस्तों उसके लिए कम से कम दूरी यहाँ पर सोलह दशमलव छह मीटर होनी चाहिए। सोलह दशमलव छह मीटर जो है इको के लिए या फिर प्रतिध्वनि के लिए दूरी होनी चाहिए कम से कम। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको इस वीडियो में कराए हैं। उम्मीद करता हूं कि मैथ के क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गए होंगे, क्योंकि दोस्तों अगर मैं डायरेक्टली करवाता बिना सॉल्यूशन लिखे हुए तो कई क्वेश्चंस पर आपको जो है डाउट आता, तो मैंने थोड़े करवाए इसमें, लेकिन आगे से जो है मैं आपको ज्यादा से ज्यादा मैथ के क्वेश्चन भी सेपरेटली कराऊंगा। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। और दोस्तों अगर आप जीके या फिर साइंस या फिर फिजिक्स के लिए बुक लेना चाहते हैं तो हमने आपके लिए तीन बुक बना रखी है, एक तो जीके की, एक फिजिक्स की और एक जनरल साइंस की। एमआर एनएमआर के लिए दोस्तों ये सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान की बुक बहुत ही महत्वपूर्ण है। ए टू जेड सिलेबस हमने इसमें आपको करवाया है। और अगर आप Indian navy SSR double airforce X group के लिए फिजिक्स लेना चाहते हैं तो आप ये फिजिक्स की बुक भी ले सकते हैं। बहुत ही कम कीमतें दोस्तों इनकी हमने रखी है। जीके की कीमत जो है पचास रुपए है, साइंस की कीमत दोस्तों केवल पच्चीस रुपए है और फिजिक्स की कीमत केवल तीस रुपए है। तो अगर आप चाहते हैं लेना तो इन्हें जरूर से डाउनलोड कर लीजिए। ई बुक है दोस्तों, पीडीएफ फॉर्मेट में है। इन सभी का खरीदने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाइए, डायरेक्टली इस पेज पर पहुंच जाएंगे आप। वहां से अगर आपको अच्छी लगे तो इनकी पेमेंट करके जो है आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बार जरूर से चेक कीजिएगा, अच्छी लगे तो खरीद लीजिएगा। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ Indian Rojgar पर। जय हिंद, जय भारत।